टॉप नियूज में आप मेरे यानिकी देव के साथ आईए देश की खास कबरों पर एक नजर डालते हैं हरियाना विदानसफा चुनाव में बीजेपी भले सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उपरी हो लेकिन पार्टी के लिए नतीजे थोड़े निराश्चनक हैं 2014 में बीजेपी भहुमत के साथ सरकार बनाने में काम्याब रही थी वहीं इस बार उसे 40 सीटों पर ही संतोष करना पड़ा है ऐसे में अब बीजेपी हरियाना में निर्दलियव विधायकों के बूते सरकार बनाने की तयारी कर रही है हर्याणा लोखित पार्टी के गोपाल कांडा समेत रणिया विधान सभा से जीत कर आए रंजीत सिंग ने खूले तोर पर बीजेपी को समर्थन का एलान किया है वहीं सूत्रों का कहना है कि अन्यंडिर दलिये भी बीजेपी का ही समर्थन कर रहे हैं इस बीच खबर है कि बीजेपी जेजेपी को भी साथ रखने की कोशिश कर रही है बीजेपी की गुरवार को हुई संसदीय दल की बैठक में पार्टी ने अमिच शा को सरकार बनाने के लिए सभी फैसले लेने के लिए अधिकरित कर दिया है शा के घर कल रात से ही बैठकों का दौर जारी है जो छे निर्दलिय विधायक बीजेपी की सरकार बनाने में मदद कर सकते हैं उनके नाम है रनिया विधानसभा से रनजीत सिंग, दादरी से सोम्वीर, मेहम से बलराज कुंडु, नीलो खेरी से धर्म पाल गोंडर, पृतला से नैन पाल रावत, पुंडरी से रनधीर सिंग गोलन और बाचापुर से राकेश दौलत अबाद महराश्टर विधानसभा चुनाव में रिकॉर्ड जीत हासिल कर, अजीत पवार ने बीजेपी का बारामती में पवार प्रभुत्व खत्म करने का सपना तोड़ दिया है बारामती विधानसभा सीट पर पवार ने 1,65,000 से ज्यादा वोटों से जीत दर्ज की है उन्होंने 2014 का अपना ही रिकॉर्ड थोड़ा है जब वो 89,000 वोटों के अंतर से चुनाव जीते थे बीजेपी ने पवार का गड़ भेदने के लिए गांधार समुदाय के नेता गोपी चंद पडलकर को उतारा था लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ पडलकर अपनी जबानत ही भी नहीं बचा सके दिल्चस बात ये है कि पूर्फ डेप्यूटी सीएम अजीत ने बारामती में खास प्रचार भी ही नहीं किया था उनके बदले ये जिम्मा उनकी पतनी सुने तराने से भाला था पवार पहले से ही आश्वस्त थे कि इस सीट पर उनकी टकर में कोई नहीं है छे बार विधायक रहे पवार ने 2014 में बीजेपी के प्रभाकर गवडे को 89,000 वोटों से हराया था जीत के बाद उन्होंने कहा बारा मते के लोगों ने जो भरोसा दिखाया है वह भाव विभोर करने वाला है और मैं उस पर खारा उतरूंगा क्षेत्र में विकास कारियों पर जोर रहेगा हरियाना विधान सभा चुनाव में बीजेपी भले सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उपरी हो लेकिन न तो बहुमत हासिल कर पाई है और न उसके मंत्रियों ने उमेद के मताबिक प्रदर्शन किया स्वास्त मंत्री अनिल विज और बनवारी लाल को छोड़कर खटर सरकार के सभी मंत्री चुनाव हार गए हैं बीजेपी ने खटर सरकार के दो क्याबिनेट मंत्रियों राव नर्बीर सिंग और विपुल गोयल को इस बार टिकेट नहीं दिया था हारने वाले मंत्रियों की लिस्ट में साथ नेता हैं नार्नोज से कैप्टेन अभिमन्यू बादली से ओपी धनकर महिंद्रगड से राम बिलास शर्मा सोनिपत से कविता जयन इसराना से कृष्णलाल पमवार रोतक से मनीश ग्रोवर कमलेश तिवारी मर्डर केस में गुजरात लिंक मिलने के बाद से गुजरात और यूपी पुलिस साथ काम कर रही थी लेकिन जैसे ही यूपी पुलिस का गुजरात ATS के एक बड़े अधिकारी से संपर्ख टूटा उन्होंने आरोपियों की लोकेशन मिलना बंद हो गई गुजरात ATS लगाता केस की महत्वपुन जानकारियां यूपी पुलिस को दे रही थी लेकिन सूत्रों के मताबिक 22 अक्तूबर को गुजरात ATS के इस बड़े अधिकारी ने यूपी पुलिस से बात करनी बंद कर दी मुर्डर के बाद आरोपी, बरेली, पलिया, गौर-फंटा इलाके में घूम रहे थी उनका टारगेट नेपाल पहुँचना था आरोपियों की डीटेल मिलने के बाद गुजरात ATS ने उनके परिवारों पर निगरानी का माहौल बना कर उन्हें सरेंडर के लिए मजबूर कर रही थी फिर 22 अक्तूबर को जैसे ही गुजरात ATS ने मामले पर पूरी ग्रिप बना ली उनके अधिकारियों ने यूपी पुलिस के फोन उठाने ही बंद कर दिये इससे यूपी पुलिस बहुत परिशान हुई क्योंकि उन्हें आरोपियों की लोकेशन्स मिलना बंद हो गई थी जब यूपी पुलिस रणनीती बना रही थी तब गुजरात ATS ने गुजरात राजस्थान बॉर्डर शामलाजी पर आरोपियों को पकड़ लिया तब तक यूपी पुलिस को इसकी कोई जानकारी नहीं थी हाला कि सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दूसरा पहलू ये है कि गुजरात ATS से मिली जानकारी के आधार पर यूपी पुलिस ने पहले ही प्रेस कॉन्फरेंस कर दी थी जिससे गुजरात ATS का मन खटा हो गया इसके बाद उन्होंने यूपी पुलिस को किनारे कर दिया भारत ने पाकिस्तान द्वारा विदेशी राजनाइकों को पाक के कबजे वाले कश्मीर पी ओके ले जाने की नौटंकी बताया है भारत ने पाकिस्तान को लतारते हुए कहा कि वो पहले आतकवाद के खिलाफ कड़ी कारिवाही करके दिखाए इसके बाद विदेशी राजनाइकों को दिखाएं कि उसने कितना अच्छा काम किया है। विदेश मंत्राले के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा, हम इसे एक नाटक से ज्यादा कुछ नहीं मानते हैं। पाकिस्तान इस तरह का खुला दुश्प्रचार तब कर रहा है जबकि पाकिस्तान अपने कबजे वाले कश्मीर के लोगों से ही लड़ रहा है। इसलिए वो वास्तविक्ता से दूर एक दूसरी तस्वीर पेश करने की कोशिश कर रहा है। ऐसी और खबरों के लिए नवारे टाइम्स के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।